जय हिंद विद्यार्थियों, क्या हाल चाल, सब बढ़िया। चलते हैं बेहतरीन से क्लास के साथ, क्योंकि आज की क्लास सच में जानदार शानदार होने वाली है, क्योंकि आज हम विषाणु के बारे में आगे के बारे में वार्ता करने वाले हैं। कल मैंने आपको विशेष रूप से विषाणु से होने वाले रोगों की ट्रिक के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी देने का कार्य किया था, जो कि आपके जीवन के लिए तथा आपके एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण होने का कार्य कर रहा था। चलते हैं बेहतरीन सी क्लास के साथ। जिन विद्यार्थी जो नए हैं जल्दी से क्या करें, अपने ग्रुप में भेज दें, वीडियो को शेयर कर दें। देखो बता रहा हूँ, अपने साथ सबको, सबका भला कर लो भैया, क्या अपने साथ सबको भला कर लो, गारंटी दे रहा हूँ। सब लोग बहती गंगा में हाथ धोने का कार्य करो, जिससे कि सभी का सिलेक्शन साथ में हो, सभी की ज्वाइनिंग बेहतरीन तरीके से हो। जब चार लोग दोस्त बैठे मिलें तो बेहतरीन तरीके से सभी लोग पार्टी करने का कार्य करें, किसी के मन में दुख का भाव उत्पन्न ना हो। क्योंकि मुझे पता है अधिकतर सिलेक्शन रुकने का एकमात्र कारण जी के जी एस का पोर्शन होता है, और हम जी के जी एस पर ही कमांड बनाने का कार्य कर रहे हैं। यदि आपको जानकारी नहीं है तो मैं आपको यह बताना चाहता हूँ, आपको अगर जानकारी नहीं है तो मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि अपना बाहुबली बैच भी चल रहा है, जिसमें मैं आपको बायोलॉजी के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी देने का कार्य कर रहा हूं। अगर आपने नहीं देखा है तो जाइए, पूरी प्लेलिस्ट पड़ी हुई है, 80 प्लस वीडियो उसमें आपको देखने को मिलेंगी। इसके अलावा शाम को 4 बजे राम सेतु बैच के माध्यम से मैं आपको हिस्ट्री के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी देने का कार्य कर रहा हूँ, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा अग्निपथ बैच को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि आपको रात में 8 बजे पॉलिटी का एक बेहतरीन सा बैच आपको वो भी देखने को मिलता है, जो कि आपके एग्जाम के लिए तथा आपके जीवन के लिए अति महत्वपूर्ण होने का कार्य करता है। चलते हैं बेहतरीन सी क्लास के साथ। बेहतरीन सी क्लास के बाद चंद पंक्तियों से शुरुआत करेंगे कि कर्म तुम्हारा कल होगा, और कर्म अगर सच्चाई है तो कर्म कहाँ निष्फल होगा, हर एक संकट का हल होगा, आज नहीं तो कल होगा। क्योंकि लोहा जितना तपता है, मेरे भैया सुनिएगा, लोहा जितना तपता है उतनी ही ताकत भरता है, सोने को जितनी आग लगे वो उतना पिखर निखरता है, हीरे को जितनी धार लगे वो उतना खूब चमकता है, मिट्टी का बर्तन पकता है तब धुन पर खूब कम, धुन पर खूब खनकता है। और हम भैया जी, हम आदम के बेटे हैं, क्यों सोचें रहा सरल होगा, वक्त लगेगा पर संघर्ष जरूर सफल होगा, हर एक संकट का हल होगा, आज नहीं तो कल होगा, हर एक संकट का हल होगा। चलते हैं बेहतरीन सी क्लास के क्लास के पास। कल मैंने आपको महत्वपूर्ण तरीके से जानकारी देने का कार्य किया था, जो कि आपके जीवन के लिए बहुत महत्वपूर्ण थी। आज चलते हैं बेहतरीन सी क्लास के साथ। चलो अगर बात करेंगे हम डेंगू की, तो भैया डेंगू कैसा रोग होता है जिसमें हड्डी तोड़ बुखार, हड्डी तोड़ बुखार का मतलब आप समझिएगा थोड़ा सा, हड्डी तोड़ मतलब इतना भयानक, इतना ज़बरदस्त बुखार होता है कि हड्डियां ऐसी लगती हैं कि टूट गई हैं, इतना पेन होता है हाथ पैरों में, इतना ज़्यादा दर्द होता है हद से ज़्यादा। इसके अलावा आपको इतना तेज बुखार होता है, बहुत ज़्यादा तेज फीवर होता है और हड्डियों में इतना ज़्यादा पेन होता है, मतलब ऐसा लगता है कि यार भगवान अब क्या करेगा। तो ये बहुत खतरनाक बुखार आपको देखने को मिलता है। यह मादा एंडीज के काटने से होता है। किसके? कहना सर नर नहीं, मादा एंडीज के काटने से। बिल्कुल भैया जी, मादा एंडीज के काटने से होता है। यह क्या करती है? यह रक्त में प्लेलिस्ट को प्रभावित करती है। प्लेलिस्ट समझते हैं ना आप, जो रोगों से लड़ने का कार्य करते हैं। इसके लिए आप पता, अगर आपको ये रोग हो जाता है तो अंजीर वगैरह खाइए, बहुत फायदा करती है। ठीक है, तो ये प्लेलिस्ट की जैसी संख्या टी सेल्स हो गया, जैसे इन सेल्स को ख़त्म करती है, इनको कम करती है, रोग प्रतिरोधक क्षमता आपकी कम होने लगती है, तो क्या होती है, बहुत ज़्यादा कमजोरी आने लगती है, वीकनेस आने लगती है, बहुत ज़्यादा समस्याओं का सामना करना पड़ता है डेंगू में। ठीक है, क्लास करेंगे थोड़ा सा कंटिन्यू में, दस मिनट रुकिए थोड़ा सा। तो समझिएगा, डेंगू इतनी खतरनाक बीमारी होती है जो कहीं ना कहीं इतनी ज़्यादा इसमें हड्डी तोड़ बुखार का आपको सामना करना होता है। देखो भैया जी, इसके बाद इसमें क्या होता है, प्लेलिस्टों की कमी हो जाती है। प्लेलिस्ट मतलब तो रोग प्रतिरोधक जो आपकी क्षमता होती है वो कहीं ना कहीं समाप्त करने का कार्य करता है, जो कि आपके जीवन के लिए तथा आपके एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण होने का कार्य करता है। एक सेकंड रुकिएगा थोड़ा सा। तो प्लेलिस्टों की कमी हो जाती है, जिससे कि क्या होता है, आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता में कमी आपको देखने को मिलती है। चलते हैं आगे की ओर, आगे बात करेंगे हम पोलियो। भैया जी आपको बता दें, पहले पहले के समय में क्या होता था, पोलियो के प्रति लोग इतने वो कहते थे, नहीं भैया पोलियो को टीका नहीं लगवाना है, हमारे बच्चे को ऐसा हो जाएगा वैसा, बहुत सारी अफवाहें आपने आपने देखने को मिली कि मिली थी। जैसे कि आपने कोरोना वायरस के जो डोज चल रहे थे ना, वैक्सीन के बारे में बहुत सारी वो मिली थी ना, अफवाहें देखने को मिली थी। उसी प्रकार जब पोलियो का टीका आया तो यहाँ पर बहुत सारी अफवाहें देखने को मिली। आपको बता दें, पोलियो रोग ऐसा रोग होता है, इसमें क्या होता है, किस कोई सा भी एक पार्ट पैरालाइज हो जाता है। मान लीजिए को आपका पैर पैरालाइज हो जाए, आपका हाथ पैरालाइज, या हाथ काम ना करे या पैर काम ना करे, बहुत सारी बीमारी, बहुत कोई सा भी पार्ट आपका पैरालाइज हो जाता है। ये बहुत भयंकर बीमारी होती है। बीमारियाँ तो सभी भयंकर होती हैं, लेकिन ये आपके समझ लीजिए, आपको पता आपकी ज़िंदगी को समझ लो समाप्त करने का आकार करती हैं। तो ये आपको बता दें, आज भी गली गली में आपको देखा होगा पोलियो का टीका आज भी लगता है। पोलियो पिलाने आते हैं ना लोग बाग, आपने देखा होगा दस साल के बच्चे, बारह साल से भी नीचे वाले बच्चों को पोलियो का टीका दिया जाता है। आठ साल के जितने भी हों, उतना तो मुझे ध्यान नहीं है, बट सभी बच्चों को पोलियो के तीन टीके तो दिए जाते हैं, पोलियो को पिलाया जाता है। अब बात करेंगे पोलियो। पोलियो की में बात करेंगे तो इसमें लसीका तंत्र प्रभावित होता है, प्रभावित होने लगता है, यानी कोई सा जो भाग होगा आपके बॉडी का कोई सा भी भाग पैरालाइज हो सकता है, और क्या पता पूरी बॉडी ही पैरालाइज हो जाए। बहुत भयंकर बीमारी होती है भैया जी ये। तो लसीका तंत्र प्रभावित होता है। पोलियो, पोलियो का जो ड्रॉप, अगर हम जो अपन लोग ड्रॉप पीते हैं ना, लोग बाग आंगनबाड़ी से माताएं पिलाने के लिए ड्रॉप वगैरह आती हैं। तो अगर हम ड्रॉप की बात करें तो ड्रॉप की जो खोज है एडवर्ड सेबिट ने की थी। एडवर्ड सेबिट ने किया था। किसने? एडवर्ड सेबिट ने किया था। जबकि पोलियो के टीके की खोज अगर बात करें, पोलियो के टीके की खोज की बात करें तो किसने किया था? जॉन जॉन सॉल्क, जोनाल सॉल्क ने किया था। इसके बाद बात करें, यह जो होता है दूषित जल से भी हो जाता है, दूषित भोजन से भी हो जाता है। और कभी-कभी आपने देखा होगा कि बहुत सारी समस्याएँ जब पेट में हो जाता है बेबी को तो भी यह हो जाता है। इसीलिए पता स्टार्टिंग में ही पोलियो को पोलियो ड्रॉप दी दी जाता है, पोलियो का टीका पिलाया जाता है, पोलियो का पोलियो का टीका दिया जाता है, ड्रॉप को पिलाया जाता है। ठीक है, इसके बाद बात करेंगे क्या हुआ, आपको पता है सत्ताईस सत्ताईस मार्च 2014 में डब्ल्यू एच ओ ने यह घोषित कर दिया कि भारत पोलियो मुक्त हो चुका है। क्या हो चुका है? भारत पोलियो मुक्त हो चुका है। भारत में बहुत कई प्रकार के अभियान चलाए गए, बहुत प्रकार के अभियान चलाए गए, बताया गया नहीं भैया आपको ये टीका लगवाना चाहिए, आपको कितना नुकसान हो सकता है। बड़े बड़े सभी गाँवों में, बड़े बड़े गाँवों में, शहरों में बड़े बड़े कैंप लगे, वहाँ पर लोगों को फ्री, बिल्कुल फ्री टीके दिए गए। जैसे अभी कोरोना वायरस के दिए गए थे ना टीके, इसी प्रकार उस टाइम पर टीके दिए गए, ड्रॉप छोटे बच्चों को ड्रॉप लाए गए, जिससे कि क्या हुआ 2014 में आकर हमने एक बेहतरीन से उपलब्धि प्राप्त की। डब्ल्यू एच ओ ने यह घोषित कर दिया कि भारत पोलियो मुक्त हो चुका है। आपको बता दें अभी भी बहुत सारे देश ऐसे हैं जो पोलियो की बीमारी से जूझ रहे हैं, परंतु भारत 2014 में ही पोलियो मुक्त घोषित किया जा चुका है। अब भारत में पोलियो की शिकायत आपको देखने को नहीं मिलती है, क्योंकि जैसे ही बच्चा होता है तो पोलियो का ड्रॉप अब तो सभी माता माता बहनें हमारी इतनी होशियार हो गई हैं, इतनी पढ़ी लिखी हैं कि वो पहले पोलियो का ड्रॉप पर विशेष ध्यान रखती हैं। अगर ड्रॉप वाले नहीं आते हैं घर में तो आप आंगनबाड़ी में जाती हैं, इसके अलावा सिविल वगैरह में, अस्पतालों वगैरह, सरकारी अस्पतालों वगैरह में भी जाकर वह ड्रॉप लेती हैं, बच्चे को दिलाती हैं। इसके बाद बात करेंगे बीमारी को इन्फ्लुएंजा। इन्फ्लुएंजा अगर बीमारी की बात करें तो इसमें श्वसन तंत्र प्रभावित होने लगता है। यह समानता सामान्य भाषा में इसको फ्लू भी कहते हैं। इसमें भी बहुत तेज़ी से बुखार आने लगता है, उल्टी वगैरह आने लगती है, जीभ मचलाने लगता है, सांस लेने में दिक्कत होने लगती है। इस तरीके के सिम्टम्स आपको इन्फ्लुएंजा में देखने को मिलता है। और ये सारी जो बीमारियाँ हैं कहीं ना कहीं विषाणु से संबंधित हैं, ये सारी बीमारियाँ विषाणु से ही होती हैं। इसके बाद बात करेंगे हम चेचक की। अगर हम चेचक की बात करें तो यहाँ पर समझिएगा यह है वेरियोला वायरस। क्या सा वेरियोला वायरस बहुत महत्वपूर्ण है, यह एग्जाम में पूछा गया है, आपको बता दें यह आरआरबी में पूछा गया एक बार, इसके अलावा आपको बता दें जीडी में पूछा गया था एक बार, इसके अलावा आरपीएफ में भी यह क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है, एमटीएस में भी यह क्वेश्चन देखा गया, सीजीएल में भी यह क्वेश्चन देखा गया, सारे एग्जामों में देखा गया। चेचक के वायरस का क्या नाम है? कहना सर चेचक का जो वायरस होता है वेरियोला वायरस बोलते हैं। क्या बोलते हैं भैया जी? वेरियोला, वेरियोला वायरस होता है। इसमें क्या होता है, इसमें भैया जी त्वचा प्रभावित होने लगती है। इसके टीके की खोज किसने की थी? कहना सर इसके टीके की खोज एडवर्ड जेनर ने की थी। चेचक के टीके की खोज एडवर्ड जेनर, मेरे साथ बोलिएगा, चेचक के टीके की खोज एडवर्ड जेनर, चेचक के टीके की खोज एडवर्ड जेनर।
जेनर ने की थी। पहले यह भारत में महामारी के रूप में थी। क्या थी? महामारी के रूप में थी। इसमें सैकड़ों लोगों की मृत्यु मृत्यु या मृत्यु हो जाती थी या जान चली जाती थी। किंतु सन 1975 में इसका इसका उन्मूलन या समाप्त हो गई। यह बीमारी क्या हो गई? भारत से समाप्त हो गई। पता आज आज जब अपन लोग बात 1975 की बात है, ये 1975 के पहले ये महामारी हुआ करती थी, हैं? तो अब आज के लोग क्या, अरे यार आदमी चेचक से मर गया, अरे चेचक जैसी छोटी सी बीमारी से मर गया। लेकिन आज से आपको बता दें, जैसे अपना कोरोना वायरस है ना, कहते नहीं है लाखों लोग मर गए, करोड़ों लोग मर गए, तो आज से मुश्किल से दस साल के बाद लोग कहेंगे अरे यार कोरोना जैसी छोटी बीमारी से लोग मर गए। दस बीस साल के बाद यही लोग बोलेंगे यार कोरोना जैसी छोटी बीमारी से मर गए, क्योंकि उस टाइम पर इतनी टेक्नोलॉजी विकसित हो जाएगी। चेचक के समय सन 1975 में इतनी टेक्नोलॉजी विकसित नहीं थी, लेकिन फिर भी 1975 में तक इसका उन्मूलन कर दिया गया था, समाप्त हो गया था चेचक। चेचक के टीके का खोज एडवर्ड जेनर ने की थी। किसने की थी? एडवर्ड जेनर ने की थी। इसके वायरस को क्या बोलते हैं? कहना सर इसके वायरस को हम क्या बोलते हैं? वेरियोला वायरस बोलते हैं, और यह त्वचा को प्रभावित करती है। अगर हम गलसुआ कहें तो गलसुआ आमतौर पर हमारे दैनिक जीवन में सभी लोगों को कभी ना कभी देखने को मिला होगा। लेकिन जी एक क्या बोलते हैं, विषाणु से जनित होने वाले एक रोग होता है। ये इसमें लार ग्रंथियां प्रभावित होने लगती हैं। क्या होता है, ये वाला जो हिस्सा होता है ना आपका, ये वाला, ये लार ग्रंथियां जो वाला होता है ये फूलने लगता है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा फूल जाता है ना। यह लार ग्रंथि को प्रभावित करता है। यह एक प्रकार का विषाणु जनित रोग है। क्या है? एक विषाणु जनित रोग है और ये ज़्यादा जल्दी जल्दी भी ठीक हो जाता है, मुश्किल से हफ्ते डेढ़ हफ्ते में सही भी हो जाता है। ये दैनिक जीवन में सभी ने देखा होगा, अधिकतर लोगों को हुआ भी होगा, ये ये कोई बड़ी बात नहीं है गलसुआ, तो ये होता रहता है। लाल ग्रंथियाँ क्या होती है, इसमें लाल ग्रंथियाँ इन्फेक्ट होने लगती हैं, लेकिन ये सही भी हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, ठीक है। एक दो बार दवाई होती है, सही हो जाता है, कोई समस्या नहीं है। तो आज की क्लास बताइए जानदार शानदार थी कि नहीं थी? एक बार रिवीजन कर लेते हैं बेहतरीन तरीके से, देखिए आप लोग समझिए। अगर हम डेंगू की बात करें तो डेंगू में हड्डी तोड़ बुखार का हमें सामना करना पड़ता है। ये मादा एंडीज के काटने से में होता है। इसमें रक्त प्लेटलेट प्रभावित होने लगती है। प्लेटलेट मैंने बता दिया क्या होता है। इसके बाद पोलियो की बात करें, पोलियो लसिका को प्रभावित करती है। पोलियो के ड्रॉप की खोज एडवर्ड सी सोबिट ने, क्या सेबिट ने किया था, लेकिन इसके पोलियो के टीके की खोज जोनाल जोनाल सॉल्क ने, जॉन सॉल्क, जॉन सॉल्क कर लो क्या, जॉन सॉल्क ने, जॉन सॉल्क की ही है, ठीक है, जॉन सॉल्क ने किया था। यह दूषित जल तथा दूषित भोजन से होता है। 27 मार्च 2014 को डब्ल्यू एच ओ ने भारत को पोलियो मुक्त घोषित कर दिया गया। अगर इन्फ्लुएंजा की बात करें तो इसमें श्वसन तंत्र प्रभावित होता है। इसमें सामान्यतः इस सामान्य भाषा में इसको हम फ्लू बोलते हैं। चेचक को वेरियोला वायरस से होता है। यह त्वचा को प्रभावित करता है। इसके टीके की खोज एडवर्ड जेनर ने की थी। पहले यह भारत में एक महामारी के रूप में थी, लेकिन ये और इसने सैकड़ों लोगों की जांच, जान, जान को लेने का कार्य किया और सन 1975 के लगभग लगभग में यह बीमारी समाप्त हो गई। अगर हम गलसुआ की बात करें तो हमारे दैनिक जीवन में सभी को गलसुआ हुआ होगा।
तो इसमें लार ग्रंथि प्रभावित होने लगती है और यह एक प्रकार का विषाणु जनित रोग है। आज की क्लास जानदार शानदार थी कि नहीं, कमेंट में जल्दी से बता दीजिएगा। और मैं बता रहा हूँ आप लोगों को, अगर आप अपने हाथों से नोट्सों को बनाने का कार्य कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप अपने जीवन में आगे बढ़ने का कार्य करेंगे। देखो क्या होता है, जब आप अपने नोट्स बनाते हैं तो आपको ही समझ में आते हैं कि वो गुजपुजिया में आपने क्या लिखा था, है ना। तो वो बहुत महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि आप जब कॉपी पे लिख रहे होते हैं तो कहीं ना कहीं वो आपके दिमाग में लिख रहा होता है, आपके दिमाग में छपने का कार्य कर रहा होता है। इसलिए वीडियो को पूरा देखा करें, है ना, और डेली कंटिन्यूटी बनाए रखें, डेली रिवीजन तथा वीकली रिवीजन पर फोकस करेंगे, ठीक है। इसके साथ वीडियो को समाप्त करना चाहूँगा। जो विद्यार्थी नए हैं क्या करेंगे, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और शेयर करके आइएगा अपने यार दोस्तों और चाहने वालों के साथ, क्योंकि आज की जो वीडियो थी कहीं ना कहीं बेहतरीन गजब और लाजवाब होने का कार्य कर रही थी। इन्हीं चंद शब्दों के साथ विदा लेना चाहूँगा। जीवन में आनंदित रहिएगा और आगे बढ़ते रहिएगा। Thanks for watching, और इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। जय हिंद।